हेलो बच्चों, तो भाई क्या हाल चाल है सबके? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम स्वस्थ होंगे बच्चों। तो आज की इस बेहतरीन क्लास नाइन्थ की क्लास से हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर नंबर दो, जो कि कक्षा नौ का बहुत ही जरूरी चैप्टर है और इसका नाम है गोपी बहुपद। अरे नहीं नहीं, गोपी बहुपद नहीं है, इसका नाम है खाली बहुपद। ठीक है, तो भैया यहां पर हम जानेंगे कि हमारा बहुपद क्या होता है। ठीक है, तुमने पहली बार इसका नाम सुना होगा और नाम सुन के तुम्हें लगा होगा बहुपद से सीधा तुम्हें गोपी बहू याद आई होगी, मुझे पता है, लेकिन उसे याद नहीं करना है क्योंकि उसका यहां पर कोई काम नहीं है। हम यहां पर एक नई चीज के बारे में जानेंगे जिसका नाम है क्या हमारा बहुपद। ठीक है, तो भैया कक्षा नौ के देवियों और सज्जनों, आज की क्लास में हम हमारा एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है बहुपद। बहुपद क्या होता है, इसमें कौन कौन सी चीजें होती हैं, इन सब के बारे में हम आज जानेंगे और एक बेसिक सेट कर देंगे हमारा बहुपद का आज की क्लास में। ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि आने वाली दो या तीन क्लासेस में मैं इस चैप्टर को कंप्लीट करूंगा। क्लासेस थोड़ी बड़ी और इंटरेस्टिंग और मजेदार होंगी, टेंशन मत लो, बोरिंग नहीं होंगी, इंटरेस्टिंग और मजेदार होंगी, क्योंकि ये चैप्टर ना ही तुम्हारा क्लास नाइन्थ के लिए बल्कि तुम्हारा क्लास टेंथ के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लास टेंथ यानी कि बोर्ड्स की क्लास में भी चैप्टर नंबर दो बहुपद ही है। तो तुम्हारा बेसिक क्लास नाइन्थ में सेट होता है और उसके बाद क्लास टेंथ में तुम्हारा इसका एडवांस लेवल आता है। तो जब बेसिक ही क्लियर नहीं होगा तो एडवांस क्या करके आओगे, बाबा जी का ठुल्लू। तो इससे अच्छा है कि भैया क्लास टेंथ में दिक्कत हो, उससे अच्छा है कि क्लास नाइन्थ में ही अपना बहुपद को क्लियर कर लो। ठीक है, तो आज की क्लास से हम शुरू करने जा रहे हैं बहुपद। तुम लोगों के पास मौका है अपना इस बहुपद को पूरा बेसिक से क्लियर करने का, तो बिना कोई टाइम गवाए सीधा शुरू करते हैं हम बहुपद को। One of the most important topic है बहुपद, और मैं तुम्हें बता दूं कि ये एग्जाम्स के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना ये क्लास टेंथ के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में भी इसमें तुम्हें देखो एक नंबर वाला बहुविकल्पीय प्रश्न, एक नंबर वाला अति लघु उत्तरीय प्रश्न, दो नंबर वाले लघु उत्तरीय प्रश्न, तीन नंबर वाले लघु उत्तरीय प्रश्न और तुम्हारा चार नंबर वाले दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी मिल सकते हैं। ठीक है, तो यानी कि ये उन चैप्टर्स में से है जो कि हर एक तरीके का प्रश्न तुम्हें पेपर में देगा। ठीक है, तो बेसिक क्लियर होगा तो सारी चीजें समझ में आएंगी और बेसिक मैं आज की क्लास में क्लियर कर दूंगा तुम्हारा बहुपद का। और मैं बता चुका हूं पहले भी और दोबारा बता देता हूं कि आने वाली दो या तीन क्लासेस में ही मैं इस चैप्टर को कंप्लीट कर दूंगा, तो क्लासेस थोड़ी सी लंबी हो सकती है लेकिन इंटरेस्टिंग और मजेदार होंगी। क्वेश्चन भी हाथों हाथ हम कवर करते हुए चलेंगे और टॉपिक भी। ठीक है, तो जल्दी से अपनी इस क्लास को शेयर करो तुम्हारे सारे दोस्तों के साथ, जितने भी तुम्हारे क्लास नाइन्थ के दोस्त हैं उन्हें बताओ कि कमल सर की क्लासेस जो हैं NEEV 9 के चैनल पर स्टार्ट हो चुकी हैं। तो Doubtnut NEEV 9 के चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो मेरी और बाकी की क्लासेस देखने के लिए।
बाकी शॉर्ट्स वगैरह वो तुम्हें इस चैनल पे मिलते ही रहेंगे। तो शुरू करते हैं अपनी इस क्लास को। तो बहुपद सुनते ही तुम्हारे नाम दिमाग में क्या आता है? तुमने सुना बहुपद, बहुपद सुनते ही तुम्हारे दिमाग में क्या आता है? अरे कोकिला बेन आप कहां से आ गई? प्रणाम बेन। अरे कोकिला बेन आ गई। नहीं नहीं, गोपी बहू नहीं आना चाहिए तुम लोगों के दिमाग में। मुझे पता है कि तुम लोगों के दिमाग में सबसे पहले बहुपद सुनते ही गोपी बहू आएगा, जैसे कि बहू सुनते ही कोकिला बेन के दिमाग में गोपी बहू आता है। रसोड़े में कौन था माजी, पता लगा कुछ कौन था रसोड़े में? भाई बहुत फेमस हुआ था रसोड़े में कौन था, नहीं पता तो ठीक है, पता है तो कमेंट से बताओ कौन था रसोड़े में। ठीक है, तो भाई देखो अब मैं तुम्हें बताता हूं, बहुपद सुनते ही तुम्हारे दिमाग में अभी तक आता था गोपी बहू, ठीक है, तो अब वो नहीं आना चाहिए क्योंकि मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं कि तुम्हारा बहुपद क्या होता है। तो तुमने क्लास एट्थ में, यानी कि इससे पिछली क्लास में तुमने जाना होगा कि चर और अचर क्या होते हैं। ठीक है, अचर हमारे वो पद होते हैं जिनका मान निश्चित होता है, यानी कि जिन्हें हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छह, सौ दो सौ तीन सौ चार सौ, हमें पता है कि इसका मान एक दो दो ही है। ठीक है, वी फॉर विक्ट्री नहीं है, ये दो है। ठीक है, तो हम जानते हैं कि भैया दो का मान दो ही होता है, पांच का मान पांच ही होता है, सात का मान सात ही होता है। तो वो मान जिनका मान फिक्स होता है या वो पद जिनका मान फिक्स होता है वो हमारे कहलाते हैं अचर, या फिर इन्हें इंग्लिश में कहा जाता है कांस्टेंट। ठीक है, अब अचर के बाद आता है हमारा चर। ठीक है, चर क्या है भाई? चर बिल्कुल अचर का विलोम है। अचर का मान फिक्स होता है तो चर का मान अपना अलग अलग हो सकता है। आपका एक चर एक ऐसा पद होता है जिसका मान कुछ भी हो सकता है दी गई समीकरण के अनुसार। ठीक है, अब जो चर है इसका मान कुछ भी हो सकता है, यानी कि बदलता रहता है, यानी कि वेरी करता रहता है, तो इसीलिए इसे इंग्लिश में कहा जाता है वेरिएबल। क्या? वेरिएबल, यानी कि जो वेरी प्लस एबल हो, यानी कि जो बदलने के काबिल हो। ठीक है, तो भैया वेरिएबल होता है चर। ठीक, अब बच्चों हमारे जब किन्हीं दो चरों को, ठीक है, चर अचर, चर के गुणांक तथा ऋणेतर पूर्णांक घातांक के जोड़ घटाव गुणा की क्रिया वाले बीजगणितीय व्यंजक को बहुपद कहा जाता है। अब ये बहुत खतरनाक सी परिभाषा दे दी, मैं तुम्हें सिंपल भाषा में समझाता हूं कि अगर तुम एक चर और एक अचर को लेते हो, उसकी गुणा करते हो, जोड़ देते हो, भाग करते हो या घटाते हो, तो जो पद तुम्हारे पास निकल कर आता है या जो बीजीय व्यंजक तुम्हारे पास निकल कर आता है, बीजीय व्यंजक होता ही वो है जिसमें चर और अचर दोनों हो। ठीक है, वो हमारा क्या कहलाता है? बहुपद कहलाता है। ठीक है, लेकिन बहुपद होने के लिए आपको एक विशेषता की आवश्यकता रखनी होगी। जैसे गोपी बहू होने के लिए आपको बहुत सीधा होना ही पड़ेगा और आपको अपनी माजी की बात सुननी पड़ेगी, कोकिला बेन की बात सुननी पड़ेगी। तो ऐसे ही बहुपद होने के लिए भी तुम्हें क्या करना पड़ेगा, एक चीज का पालन जरूर करना पड़ेगा, और वो क्या है? बहुपद ऐसे बीजीय व्यंजकों को कहा जाता है, यानी कि चर और अचर के ऐसे गुणा भाग घटा या जोड़ को कहा जाता है जिसमें चर की घात हमेशा क्या होनी चाहिए? हमेशा एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए, ठीक है। मतलब कि जिस भी बीजीय व्यंजक में चर की घात जो है वो हमेशा पूर्ण संख्या रहेंगी। पूर्ण संख्या कौन सी होती है? याद होना चाहिए सारे बच्चों को। पूर्ण संख्या होती है जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। संख्या पद्धति वाले चैप्टर में अमित सर ने पढ़ाया होगा, जिसने नहीं पढ़ा है जाके देखो, इससे पहले अमित सर की क्लासेस पढ़ी है संख्या पद्धति की, वो चेकआउट करो, ठीक है। और उसमें देखो पूर्ण संख्या हमारी होती है जो जीरो से शुरू होती है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ऐसे हमारी अनंत तक जाती है, ठीक है। तो किसी भी बीजीय व्यंजक में अगर चर की घात एक पूर्ण संख्या है तो वो हमारा बहुपद कहलाता है। तो समझ में आ गया अब गोपी बहू क्या है और बहुपद क्या है, दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया। गोपी, हमारी जो गोपी बहू है वो कोकिला बेन की बात सुनती है, और हमारे जो बहुपद है वो क्या करते हैं, उसमें चर की प्रत्येक घात पूर्ण संख्या होती है। उदाहरण के लिए हाथों हाथ में तुम्हें एक एग्जाम्पल भी दे देता हूं। एग्जाम्पल में अगर तुम लेना चाहो तो तुम ले सकते हो, जैसे कि तुम्हारा दो एक्स प्लस पांच। अब देखो ये जो यहां पर बीजीय व्यंजक लिखा है, कैसे ये बीजीय व्यंजक है, तुम देखोगे यहां पर कि ये जो दो है, हमें हमेशा से पता है कि दो का मान दो होता है, और ये पांच है, हमें हमेशा से पता है कि पांच का मान पांच होता है, तो ये दोनों चर हैं और ये है हमारा x। अब x को तुम देख सकते हो बच्चों, x को क्या है, x का मान अब यहां पर कुछ भी हो सकता है, x का मान एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, ठीक है। तो भैया देखो दो और पांच का मान जो है वो फिक्स है, तो ये हो गए हमारे अचर, ना कि चर, ठीक है। और चूंकि जो x है उसका मान कुछ भी हो सकता है, तो ये हो गया हमारा चर, जिसे हम कहते हैं हम वेरिएबल, और अचर हमारे हो गए कांस्टेंट, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा क्या है, अब ये एक ऐसा बीजीय व्यंजक है जिसमें देखो क्या है, चर जो है हमारा एक ही बार आ रहा है और यहां पर चर की घात कुछ भी नहीं है, चर की घात कुछ नहीं है तो जब घात कुछ नहीं होती तो उसका मतलब एक होती है, ठीक है। घात कुछ नहीं है तो उसका मतलब क्या है, एक घात है। अब देखो यहां जो घात है वो एक है, एक पूर्ण संख्या है, ठीक है। तो हमने परिभाषा क्या पढ़ी कि बहुपद ऐसा बीजीय व्यंजक होता है जिसमें चर की घात पूर्ण संख्या हो। तो आप देख सकते हो यहां पर चर की घात क्या है, एक है, तो ये एक पूर्ण संख्या है, इसका मतलब क्या है कि ये एक बहुपद होगा, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करता हूं इसकी, दो एक्स की घात दो प्लस पांच एक्स की घात सात माइनस तीन एक्स की घात चार प्लस सात। अब बच्चों यहां पर अगर आप देखो तो आपका चर कहां कहां पर आ रहा है, तो आप कहोगे सर एक तो चर ये रहा, दूसरा चर ये रहा, तीसरा चर ये रहा, ठीक है। अब इसमें आप प्रत्येक चर की घात देखो, यहां पर चर की घात है दो, यहां पर चर की घात है सात और यहां पर चर की घात है चार। तो प्रत्येक जगह पर जो चर की घात है वो पूर्ण संख्या है, इसका मतलब ये भी हमारा एक बहुपद होगा होगा, ये बीजीय व्यंजक भी हमारा एक बहुपद है। लेकिन अगर मैं वहीं पर बात करूं किस चीज की, हमारे इन भाई साहब की, दो एक्स की घात दो प्लस सात एक्स की घात माइनस के तीन प्लस चार एक्स। अब देखो इस बहुपद में हमारा चर जो है वो तीन जगह पर है, एक दो तीन। यहां पर तो पूर्ण संख्या है, यहां पर भी घात एक है तो ये भी पूर्ण संख्या होगी, लेकिन आप देखोगे ये जो घात है वो माइनस के तीन है जो कि पूर्ण संख्या नहीं होती। पूर्ण संख्या हमारी जीरो से शुरू होती है और एक तक जाती है, तो एक दो तीन चार पांच, ठीक है, इस तरीके से। तो भैया यहां पर हमारा क्या है, x की घात माइनस के तीन है जो कि पूर्ण संख्या नहीं है, और जब प्रत्येक चर की घात पूर्ण संख्या नहीं होगी तो बीजीय व्यंजक हमारा बहुपद बहुपद नहीं होगा, ठीक है। तो यानी कि ये हमारा गोपी बहू की कैटेगरी में नहीं, ये राशि बेन की कैटेगरी में आता है हमारा, ठीक है। ये बिगड़ा हुआ बालक है, ये राशि बेन की कैटेगरी में जाएगा, ठीक है। ये दोनों हमारे सुधरे हुए बालक है, बेचारे गोपी बहू की कैटेगरी में है। तो ध्यान रखो कि बहुपद वो बीजीय व्यंजक होंगे जिसमें हमारा चर की जो प्रत्येक घात है वो क्या हो, पूर्ण संख्या हो, ठीक है। अब अगर मैं तुमसे बोलूं कि क्या पांच या कोई भी संख्या ले लो, एक दो तीन दस सौ दो सौ तीन सौ चार सौ, कोई सी भी संख्या, जैसे कि मैंने यहां पर पांच लिया है, क्या ये एक बहुपद है? तो देखो आपका जो ये पांच है इसे आप लिख सकते हो पांच गुणा एक, ठीक है, और एक को हम लिख सकते हैं पांच गुणा एक्स की घात जीरो, ठीक है, पांच गुणा एक्स की घात क्या लिख सकते हैं बच्चों, जीरो। क्योंकि देखो किसी भी चीज की घात अगर जीरो होती है तो उसका मान होता है एक। ये चीज हम क्लास एट्थ में और संख्या पद्धति वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो इसका मतलब अगर कहीं भी लिखा है पांच गुणा एक या फिर पांच गुणा एक्स की घात जीरो, तो उसका मतलब होगा एक, एक्स की घात जीरो का मतलब हो गया एक, पांच गुणा एक होगा पांच के बराबर। यानी कि बच्चों देखो अब ये क्या बन गया, ये एक बीजीय व्यंजक बन गया। बीजीय व्यंजक है जिसमें हमारा क्या है, हमारी जो घात है वो जीरो है, चर की घात जीरो है, जीरो एक पूर्ण संख्या होती है, तो सीधी सी बात है यानी कि पांच गुणा एक्स की घात जीरो भी एक क्या है, बहुपद है। इसका मतलब पांच गुणा एक भी बहुपद है, इसका मतलब हमारा पांच भी एक बहुपद है। अब देखो सिंपल सी चीज है, पांच जो हमारा बहुपद है या जितनी भी हमारी ऐसी संख्याएं हैं जो कि अचर पद हैं, जैसे कि एक दो तीन चार पांच छह डैश डैश डैश, इस प्रकार की जितनी भी संख्याएं हैं उन सबको हम कहते हैं हमारा अचर बहुपद, उन्हें हम कहते हैं बच्चों हमारा अचर बहुपद। ठीक है, ये जितनी भी संख्याएं होती हैं इन सबको हम कहते हैं अचर बहुपद। इसमें बच्चों माइनस वाली संख्याएं भी आ जाती हैं। ठीक है, तुम्हारा माइनस एक, माइनस के दो, माइनस के तीन, मतलब माइनस वाली संख्याएं भी इसी के अंदर आ जाती हैं और ये सब हमारे अचर बहुपद कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं भाई? अचर बहुपद। ठीक है, वहीं इसमें मैंने जीरो नहीं लिखा है क्योंकि जीरो हमारा एक बिल्कुल अलग प्रकार का बहुपद होता है। जीरो को हम कहते हैं शून्य बहुपद। क्या कहते हैं भाई? जीरो को हम कहते हैं शून्य बहुपद। ठीक है, अब बहुपदों में एक प्रकार होता है, ठीक है, मैं आपको बताता हूं, बहुपदों में एक प्रकार होता है। जैसे कि अभी तक हमने जितने भी बहुपद देखे, जितने भी यहां तक हमने बहुपद देखे, सभी बहुपदों में आपका जो चर था वो केवल एक दिया हुआ था। जैसे कि आप देखो यहां पर भी हमारा केवल x था, यहां पर भी हर जगह जो चर था वो x था। ठीक है, ये तो बहुपद था ही नहीं तो इससे मतलब ही नहीं है। यहां पर भी हमारा चर केवल x था। ठीक है, तो जितने भी बहुपद हमने देखे ये हमारे इसमें केवल एक चर था जो कि x था। तो इन्हें कहा जाता है बच्चों एक चर वाले बहुपद, जिनके बारे में आप अपनी क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ में पढ़ोगे। इसके अलावा किसी और प्रकार के बहुपद के बारे में हम क्लास नाइन्थ क्लास टेंथ में नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, एक चर वाले बहुपद में अलग अलग प्रकार होते हैं, लेकिन हम केवल पढ़ने वाले हैं एक चर वाले बहुपद। अगर तुम्हारे पास कोई बहुपद इस तरीके से आ जाता है, मान लो दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन वाई की घात चार माइनस सात जेड, ठीक है, तो अब देखोगे यहां पर तुम्हारे पास तीन बहुपद हैं, एक x है, एक y है और एक z है। ठीक है, तीनों के तीनों की जो घात है वो क्या है, वो पूर्ण संख्या है, यानी कि ये हमारा एक बहुपद जरूर है। ठीक है, ये जो दिया गया पद है, ये जो दिया गया बीजीय व्यंजक है, ये एक बहुपद जरूर है, लेकिन ये एक हमारा एक चर वाला बहुपद नहीं है। इसमें तीन चर हैं, इसलिए तीन चर वाला बहुपद होगा। ठीक है, x, y और z, यहां पर तीन चर हैं तो ये तीन चर वाला बहुपद होगा, ये एक चर वाला बहुपद नहीं होगा। सिंपल सी बात। तो बहुपद समझ में आ गया क्या होता है, एक चर वाला बहुपद समझ में आ गया क्या होता है। ठीक, गोपी बहू, अब अगर कहीं पर बहुपद सुनोगे तो गोपी बहू से तो तुलना नहीं करोगे। ठीक है, और जिसे समझ में नहीं आ रहा है वो एक बार प्लीज क्लास को शुरुआत से देखो, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से तुम्हें सारी चीजें एक एक करके स्टेप बाय स्टेप क्लियर करी हैं। ठीक है, और सुनो मेरी बात, मैं तुम लोगों को बता दूं कि प्लीज अगर तुम लोग मेहनत करोगे ना तो तुम कुछ भी कर सकते हो। ठीक है, अगर तुम लोग ये सोच रहे हो कि यार सर समझ नहीं आ रहा है, ठीक है, तो देखो समझने वाले के ऊपर निर्भर करता है कि वो चीजों को कैसे समझता है। अगर किसी को समझ नहीं आता ना तो दो तरीके होते हैं, दो ऑप्शन होते हैं तुम्हारे पास। या तो तुम उस चीज को वहीं छोड़ दो, या फिर तुम उस चीज को पकड़ के बैठ जाओ तब तक जब तक वो तुम्हें समझ ना आ जाए, ठीक है। और जीत हमेशा उसी बच्चे की होगी जो उस चीज को पकड़ के बैठ जाएगा जब तक उसे समझ ना आ जाए, ठीक है। तो अगर किसी बच्चे को चीज समझ में नहीं आ रही है तो प्लीज एक बार तुम इस क्लास को शुरुआत से देखो, क्योंकि मैंने कोई भी चीज मिस नहीं करी है, एक एक चीज क्लियरली बताई है, ठीक है। और अगर समझ में आ गया तो मुझे जरा कमेंट्स में बताओ कि तुम लोगों को अभी तक की क्लास में किस वाले पार्ट में सबसे ज्यादा मजा आया है, ठीक है। बाकी अब हम आगे चलते हैं बच्चों, और जो हमने बहुपद पढ़े हैं, ठीक है, उन बहुपदों में अब हमारी कुछ विशेषताएं आती हैं, मतलब बहुपदों के अंदर कुछ चीजें होती हैं जो कि हमें पता होनी चाहिए, ठीक है, जिन्हें हम कहते हैं बहुपद के चर तथा पदों के गुणांक। जैसे कि मान लो तुम्हारा मैंने एक बहुपद लिखा ये दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स माइनस तीन, ठीक है। अब देखो बच्चों, जहां पर भी हमारा प्लस और माइनस का चिन्ह आएगा, ठीक है, जहां पर भी हमारा प्लस और माइनस का चिन्ह आएगा वो हमारा पदों को अलग अलग करेगा, ठीक है। तो जैसे कि देखो ये हमारा पहला पद हो गया, एक पद, ठीक है, फिर प्लस का चिन्ह आ गया तो दो पद। ध्यान रखना गुणा और भाग के चिन्ह पदों को अलग अलग नहीं करते, केवल प्लस और माइनस के चिन्ह पदों को अलग अलग करेंगे। और एक माइनस का चिन्ह आ गया तो तीसरा पद ये हो गया हमारा। तो आप देखोगे इस बहुपद में कुल मिलाकर हमारे तीन पद हैं, ठीक है, इस बहुपद में हमारे कुल मिलाकर तीन पद हैं। ऐसे ही मान लो अगर मैं केवल और केवल यहां पर लिख दूं तीन एक्स, ठीक है, तो इस बहुपद में क्या है, केवल कोई प्लस और माइनस का चिन्ह नहीं है, इसका मतलब यहां पर केवल एक पद है, ठीक है, केवल एक पद है। ऐसे ही मान लो मैंने लिख दिया यहां पर क्या तुम्हारा, एक ही हो गया एग्जाम्पल, एक ही हो गया एग्जाम्पल। ऐसे ही मान लो मैं यहां पर लिख देता हूं तुम्हारा चार एक्स की घात सात माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस के सात एक्स माइनस दो, ठीक है। अब तुम यहां पर देखोगे जितनी जगह प्लस माइनस का चिन्ह आ रहा होगा, ध्यान रखना उतनी ही जगह तुम्हारे पद अलग अलग हो जाएंगे। तो ये पहला पद, कमेंट्स में बताओ इस बहुपद में कितने पद हैं, ये दूसरा पद, ये तीसरा पद और कुल मिलाकर ये हमारा चौथा पद। तो तुम लोग देख सकते हो कि इस बहुपद में हमारे चार पद हैं। तो ध्यान रखना किसी भी बहुपद में अगर आपसे पदों की संख्या पूछता है तो आप देखोगे कि प्लस माइनस के चिन्ह पदों को कहां कहां पर अलग कर रहे हैं, ठीक है। जहां पर भी प्लस और माइनस का चिन्ह आ जाएगा वहां पर हमारा एक नया पद बन जाएगा। और याद रखना कि गुणा और भाग के चिन्ह हमारे पद नहीं बताते, ठीक है। अब पद तो हमें पता चल गया, अब यहां पर बात आती है गुणांकों की, ठीक है। जैसे कि अगर मान लो तुमसे पूछा जाए कि इस वाले बहुपद में एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो क्या होगा बच्चों एक्स स्क्वायर का गुणांक? तो देखो भाई, जो भी संख्या हमारी एक्स स्क्वायर के गुणा में होगी वही हमारा एक्स स्क्वायर का गुणांक हो जाएगी। जैसे देखो ये रहा एक्स स्क्वायर, इसकी गुणा में क्या है दो, तो यही हो गया हमारा एक्स स्क्वायर का गुणांक। यहां पर आपसे पूछा जाए तीस इस वाले में कि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, तो आप देखोगे यहां तो एक्स स्क्वायर वाला पद ही नहीं है, यहां तो खाली तीन एक्स है, एक्स स्क्वायर वाला पद ही नहीं है। तो आप इसे क्या लिख सकते हो, आप इसे यह भी तो लिख सकते हो तीन एक्स प्लस जीरो गुणा एक्स स्क्वायर, जीरो गुणा एक्स स्क्वायर जीरो हो जाएगा, तीन एक्स प्लस जीरो तीन एक्स हो जाएगा। यानी कि हम देखें तो यहां पर एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है हमारा जीरो है, क्योंकि तीन एक्स में हमारा एक्स स्क्वायर वाला कोई पद ही नहीं है, तो सिंपल सी बात है उसका गुणांक क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं तुमसे यहां पर पूछूं कि हमारा इस वाले पद के लिए कि x की घात सात का गुणांक और हमारा x की घात दो का गुणांक, दोनों बताने हैं। अब देखो भाई, जैसे ये भाई साहब कह रहे हैं कि इट्स सिंपल मैथमेटिक्स ब्रो, इसमें क्या ही दिक्कत है, इट्स सिंपल मैथमेटिक्स। तो जैसे ये भाई साहब कह रहे हैं वैसे ही हम भी कह रहे हैं कि सिंपल गणित ही तो है। देखो भाई, x की घात सात की गुणा में क्या है, x की घात सात की गुणा में है चार, तो ये आ जाएगा चार, और x स्क्वायर की गुणा में क्या है तीन। अब बहुत सारे बच्चे इसे तीन लिखकर अपना कह देंगे सर हमने सही करा है, लेकिन मैं बता दूं ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि गुणांक तुम जब भी लोगे वो हमेशा चिन्ह के साथ में लोगे। तो अगर देखो यहां पर प्लस का चार था तो मैंने प्लस का चार लिया, ठीक है, लेकिन यहां पर तुम देखोगे एक्स स्क्वायर के गुणा में माइनस का तीन है, तो जो तुम्हारा गुणांक होगा वो माइनस का तीन होगा। ध्यान रखना इस चीज का, गुणांक हमेशा माइनस के चिन्ह के साथ लिया जाएगा। तो अब तुम लोग भी कह सकते हो इट्स सिंपल मैथ्स ब्रो, ठीक है। तो कोई दिक्कत है अभी तक? सबको समझ में आ गया बहुपद क्या होता है, बहुपद एक चर वाला बहुपद क्या होता है, ठीक है, अचर बहुपद शून्य बहुपद क्या होते हैं, ठीक, और बहुपद के चर तथा bahupad ke gunankhand क्या होते हैं। क्लियर हो गया? हाँ भाई, चमका के नहीं चमका? जल्दी से बताओ कमेंट्स में, चमका के नहीं चमका? बहुत बेहतरीन, मजा आ रहा है तो मुझे कमेंट्स में बताओ कि हाँ सर मजा आ रहा है, ठीक है, नहीं तो भी बताओ कि किस चीज में मजा नहीं आ रहा, ये भी बताओ। अब मजा दिलाने के लिए मैं तुम्हें नाच के तो दिखाऊंगा नहीं कि कमल सर ने किया डांस, ऐसी वीडियो तो तुम भी नहीं देखना चाहोगे। वैसे मुझे पता है तुम लोग हो बड़े बदतमीज, देखना तो तुम चाहोगे, लेकिन मैं बनाऊंगा नहीं, sorry, I will not do that.
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और अपना अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं, और वो है बहुपद की घात। One of the most important topic जिसमें से हर साल सवाल आता ही आता है, ना ही क्लास नाइन्थ में बल्कि क्लास टेंथ में भी इसमें से सवाल आता है। कोई बड़ी से बड़ी तोप, कोई बड़ी से बड़ी मंत्री आ जाए, इस टॉपिक में से सवाल आने से नहीं रोक सकता। ठीक है, बहुपद की घात one of the most important topic है और एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से मैं लिखित में दे सकता हूं कि तुम्हें तुम्हारे पेपर में सवाल देखने को मिलेगा। ठीक है, अब देखो यहां पर मैं तुम्हें यह भी सिखा देता हूं कि एक बहुपद को लिखा कैसे जाता है। बहुपद, अब यार बार बार मैं बहुपद को बोलूंगा दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस पांच, अच्छा नहीं लगता ना। अब तुम्हें कोई बार बार बोलने लगे कि जो भी तुम्हारे पिताजी का नाम है, मान लो ब्रिजेश है तो ब्रिजेश का लड़का, ठीक है, या रमेश का लड़का या सुरेश का लड़का, बार बार ऐसे बोलने लगे तो अच्छा थोड़ी लगेगा। तुम्हें तुम्हारा खुद का नाम मिलना चाहिए ना। जैसे तुम्हारा नाम है रोहित, अमन, शिवम, राहुल, ठीक है, तुम्हें तुम्हारे नाम से बुलाया जाए तभी अच्छा लगेगा। ठीक, तो सेम चीज है कि भैया बहुपद का भी एक नाम रखने का तरीका होता है। ठीक है, जैसे कि मान लो कोई बहुपद है दो वाई स्क्वायर प्लस सात वाई, ठीक है, अब इसमें दो पद है, ठीक है, हमें उससे मतलब नहीं है। हमें अगर इसका नाम रखना है तो देखो नाम हमेशा ऐसे रखा जाता है, सबसे पहले लिया जाता है पी, पी यानी कि पॉलिनोमियल, और फिर ब्रैकेट के अंदर वो चर जिसमें ये बहुपद है। तो तुम देखोगे ये बहुपद जो है वो वाई चर में है, ये बहुपद जो है वो वाई चर में है, तो इस बहुपद का नाम हो जाएगा पी वाई। क्या हो जाएगा? पी वाई। ठीक है, अब तुमसे कोई पूछ ले कि पी वाई की घात क्या है। हाँ भाई, हाँ मेरे शेरो, किसी को पता है पी वाई की घात क्या है? क्या कह रहे हो सर, पढ़ा तो दो पहले। पढ़ा रहा हूं, सुनो। देखो पी वाई की घात क्या है, वही घात है जो तुम्हारे सर पे है। मेरे सर पे कुछ भी नहीं है, छोड़ो, आ जाओ वापस। देखो पी वाई की घात क्या है। अब पी वाई की घात अगर तुम्हें निकालनी है तो उसका सिंपल सा तरीका है, पूरे बहुपद में, पूरे बहुपद में जहां भी चर है उसे नोट कर लो, ये रहा, ठीक है, उस चर में जो सबसे बड़ी घात है वही बहुपद की घात हो जाती है। ठीक है, तो यहां पर है चर की घात दो और यहां पर चर की घात कुछ नहीं है, इसका मतलब चर की घात एक होगी। तो सिंपल है, यहां पर चर की घात दो है, यहां पर चर की घात एक है, तो इसका मतलब बड़ी घात कौन सी है? दो। तो हमारे पी वाई की घात हो जाएगी दो। बात खत्म। इतना ही करना है तुम्हें। किसी बहुपद में अगर तुम्हें चर की घात निकालनी है तो तुम्हें सिर्फ इतना ही करना है क्या कि देखो उस बहुपद में जो चर दिए गए हैं उनमें सबसे बड़ी घात कौन सी है, जो घात सबसे बड़ी होगी वही तुम्हारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। जैसे कि तुम्हारा सिंपल एक बहुपद मान लो मैंने ले लिया, क्या तुम्हारा बहुपद लिया मैंने पी एक्स यानी कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि एक बहुपद है जो कि चर x में है, चार एक्स की घात सात प्लस तीन एक्स की घात पांच माइनस सात एक्स की घात नौ। ठीक है, अब इस बहुपद की आपको घात बतानी है। तो देखो भाई, इस बहुपद की घात क्या होगी, इस बहुपद की घात बताने के लिए देखो सबसे पहले जो बहुपद का व्यापक रूप होता है या जो बहुपद का मौलिक रूप होता है वो ये कहता है कि हमेशा बहुपद को चर के घटते हुए घात के क्रम में लगाओ, यानी कि सबसे पहले सबसे बड़ी घात, उसके बाद सबसे छोटी, उसके बाद सबसे छोटी। ठीक है, तो यानी कि यहां पर सबसे बड़ी घात क्या है चर की, सात एक्स की घात माइनस के नौ, तो यह आ जाएगा माइनस सात एक्स की घात नौ, उसके बाद प्लस चार एक्स की घात सात प्लस तीन एक्स की घात पांच। अब तुम्हें इसकी तरह कंफ्यूज नहीं होना है, तुम लोग नॉर्मल हो, तुम लोग कमल सर से पढ़ रहे हो, रेगुलर आते हो क्लास में, तुम्हें पता है, और रेगुलर आओगे तो तुम्हें और मजा आएगा। ठीक है, क्लासेस का टाइम यही रहने वाला है। ठीक है, तो अपना क्लास स्किप मत करना, रेगुलर बेसिस पे क्लास में आओगे तुम्हें सारी चीजें समझ में आएंगी। ठीक, मैं पहले ही बता चुका हूं, बहुपद वाला चैप्टर आज ही की क्लास से शुरू हुआ है और आग, आगे आने वाले दो या तीन क्लासेस में मैं इस चैप्टर को खत्म कर दूंगा। ठीक है, इंटरेस्टिंग और अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगा, तो रेगुलर क्लास में आओ तो मजा आएगा। ठीक है, तो भाई देखो यहां पर बहुपद की सबसे बड़ी घात क्या है, नौ, तो सीधी सी बात है हमारा px की घात क्या हो गई, px की घात है बराबर हो गई नौ के, और ये हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो गया। ठीक है, अगर तुमसे कोई पूछे कि x की घात नौ का गुणांक क्या है, तो x की घात नौ का गुणांक है माइनस के सात। ठीक है, तो बच्चों ये सिंपल सी हमारी चीजें थी जो कि बहुपदों में पूछी जाती हैं। ठीक है, अब जो हमने बहुपदों की घात अभी अभी पढ़ी और जो हमने बहुपदों का पद पढ़ा था कि बहुपद में कितने पद होते हैं, हम जानते हैं। देखो इस बहुपद में कितने पद हैं, एक और दो, प्लस का चिन्ह आ रहा है क्योंकि बीच में, और इस बहुपद में कितने पद हैं, एक, फिर प्लस का चिन्ह आ गया दो, फिर माइनस का चिन्ह आ गया तीन, तो कुल मिलाकर तीन पद है। अब देखो बच्चों ये जो बहुपद है ये हमारे एक चर वाले बहुपद को दो प्रकारों में बांटा गया है। ठीक है, तो अब हम बहुपदों के प्रकार पर आ जाते हैं। ठीक है, तो हमारे एक चर वाले बहुपदों को दो प्रकारों में बांटा गया है, पहला पद के आधार पर, दूसरा हमारा घात के आधार पर। तो मैं यहीं पर डायरेक्ट आपको बताता हूं, हमारे जो सबसे पहले हमारे जो पद के आधार पर है, तो यहां पर हमारे तीन बहुपद आते हैं। पहला एक पदीय बहुपद, ठीक है, अब दूसरा द्विपद बहुपद, ठीक है, या द्विपदीय बहुपद, ठीक, और तीसरा वही बिल्कुल त्रिपदीय बहुपद।
या त्रिपद बहुपद। तो भैया देखो जैसे इनके नाम है वैसे ही इनके काम भी हैं, ठीक है। एक पद या बहुपद में वो बहुपद आते हैं जिनमें केवल एक पद हो। जैसे कि मान लो आपको दे दिया जाए px बराबर चार एक्स की घात सात। अब आप देख सकते हो यहां पर केवल एक पद है, चार एक्स की घात सात, ये पूरा का पूरा एक पद है, ठीक है। कोई प्लस का चिन्ह नहीं, कोई माइनस का चिन्ह नहीं, बात खत्म। ये हमारा एक पद वाला बहुपद हो गया। कोई बहुपद द्विपद बहुपद कौन सा होता है, जैसे पी वाई बराबर हो गया तुम्हारा सात वाई की घात दो प्लस तीन वाई। तो अब तुम देख सकते हो यहां पर एक और दो पद हैं, तो ये हमारा क्या हो गया, द्विपद बहुपद हो गया। ऐसे ही त्रिपद बहुपद में आ जाता है, मान लो पी जेड में ले लेता हूं तुम्हारा तीन एक्स की घात तीन प्लस चार एक्स की घात सात माइनस दो। तो अब तुम देख सकते हो यहां पर हमारे पास एक, दो और तीन बहुपद हैं, तो ये हमारा तीन पद है, तो ये हमारा त्रिपद बहुपद हो गया, ठीक है। तो पदों के आधार पर ये हमारे तीन प्रकार के बहुपद होते हैं। वहीं अब अगर हम घात के आधार पर बात करें तो सबसे पहला बहुपद आता है हमारा घात के आधार पर रैखिक बहुपद। कौन सा भैया? रैखिक बहुपद। अब ये जो भाई साहब हैं रैखिक बहुपद, इनका जैसा नाम है वैसा इनका थोड़ा सा काम नहीं है, ठीक है। रैखिक बहुपद वो बहुपद होता है जिसमें चर की अधिकतम घात एक होती है, यानी कि बहुपद की जो घात है वो एक होती है, ठीक है। बहुपद की घात एक हो, बहुपद की घात एक हो। उदाहरण के लिए तुम्हारा px बराबर सौ गुणा x, ठीक है। अब यहां पर तुम देख सकते हो चर की अधिकतम घात एक है, तो ये हमारा क्या हो गया, रैखिक बहुपद हो गया। दूसरे प्रकार का जो बहुपद आता है घात के आधार पर, वो जैसा उसका नाम है वैसे ही उसका काम है, वो है हमारा द्विघात बहुपद। अब भैया मैं पहले ही बता चुका हूं, द्विघात तोड़ोगे तो क्या बनेगा, दो घात। तो यानी कि वो बहुपद जिसमें चर की अधिकतम घात दो हो, यानी कि बहुपद की घात दो हो, वो हमारा क्या कहलाता है, बहुपद की घात दो हो। तो ये हमारा हो गया बच्चों द्विघात बहुपद। उदाहरण के लिए मान लो कोई बहुपद मैंने ले लिया पी वाई बराबर चार वाई की घात दो प्लस सात वाई माइनस तीन। तो तुम देख सकते हो ये हमारा तीन पद वाला बहुपद है, लेकिन इसमें जो चर की अधिकतम घात है वो दो है, तो इसलिए ये एक द्विघात बहुपद है।
और आखिरी हमारा आता है बच्चों त्रिघात बहुपद। बिल्कुल सेम द्विघात बहुपद की तरह ही इसका भी सेम काम है क्या कि भैया अगर किसी बहुपद में क्या हो, किसी बहुपद में चर की अधिकतम घात तीन हो, यानी कि बहुपद की घात तीन हो, तो वो हमारा त्रिघात बहुपद कहलाता है। तो भैया ये हो गए हमारे बहुपद के प्रकार। एक बार इस चार्ट को नोट कर लो, one of the most important chart रहेगा ये, और तुम्हारे आधे डाउट्स इसी चार्ट से सॉल्व हो जाएंगे। किसी को कोई दिक्कत है अभी तक? बहुपद में किसी भी बालक को कोई परेशानी है अभी तक? सब क्लियर है एकदम? चौचक चल रहा है, चमक गया बिल्कुल, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। चलो बहुत बेहतरीन। अब आ जाओ बच्चों, जो भी चीजें हमने अभी तक पढ़ी थी, ठीक है, ये हमारा पहला टॉपिक जो है वो कंप्लीट करा देती है कि बहुपद क्या होता है। अब हम ये समझ चुके हैं कि बहुपद होता क्या है, बहुपद की कहानी क्या है और कैसे हम एक बहुपद को पहचानते हैं। तो अब एक काम करते हैं, इस पर बेस्ड छोटे छोटे क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। ऑप्शन वाले क्वेश्चन है सारे, चार चार विकल्पों वाले क्वेश्चन है, तुम्हें देखकर उत्तर देने हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने है कि बहुपद में एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस आठ की चर है। अब इसमें हमें यह बताना है कि इसमें चर क्या है। देखो भाई, एक्स स्क्वायर माइनस के दो एक्स प्लस आठ। अब चर तो मैं तुम्हें बता ही चुका हूं, वो पद जिसका मान हमें नहीं पता होता और उसकी जगह पर कुछ भी आ सकता है। तो तुम लोग जान ही सकते हो, यहां से साफ साफ दिख रहा है कि x हमारा वो चर है जिसका मान हमें नहीं पता, इसकी जगह पर कुछ भी आ सकता है, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, जीरो भी आ सकता है। तो सीधी सी बात है, यहां पर हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, इस बहुपद में जो चर है वो x हो जाएगा। तो यानी कि ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर हो गया। अब इसी तरीके के जो प्रश्न है वो आपको आगे मिलेंगे। प्रश्न पढ़ो, कमेंट में आंसर दो, ठीक है। I am waiting for your answer. तो दूसरा सवाल है कि निम्न में से कौन एक बहुपद है। बहुपद की परिभाषा पढ़ चुके हो तुम लोग, जानते हो, जिसे याद नहीं है माथा गर्म करो, ठोको माथे को थोड़ा सा, ठीक है, और याद करो। पिक्चर याद रहती है ना पूरी की पूरी, इसे भी याद करो, ठीक। बताओ भाई, निम्न में से कौन एक बहुपद है? वर्गमूल दो गुणा एक्स प्लस वर्गमूल ब्रैकेट वर्गमूल के अंदर तीन एक्स, बी ऑप्शन है एक्स की घात तीन माइनस तीन बटे एक्स की घात तीन प्लस पंद्रह, या फिर वर्गमूल की घात तीन एक्स प्लस पांच एक्स स्क्वायर, या फिर तीन x square plus x plus एक। बताओ ए बी सी या फिर डी। चलो मैं बताता हूं, आ जाओ इधर। तो देखो भाई, इस वाले बहुपद को जब तुम नॉर्मल तरीके से लिखोगे तो यहां पर क्या आएगा, वर्गमूल दो गुणा एक्स, यहां पर देखोगे तीन एक्स के ऊपर पूरे के ऊपर वर्गमूल है, यानी कि प्लस तीन एक्स की घात एक बटा दो। तो तुम देख सकते हो x की घात क्या है, एक बटा दो। अब घात एक बटा दो है यानी कि चर की घात अगर एक बटा दो है तो ये तो पूर्ण संख्या नहीं है, और हम जानते हैं कि कोई बहुपद वह बीजीय व्यंजक होता है जिसमें चर की घात पूर्ण संख्या हो। अब यहां पर पूर्ण संख्या नहीं है तो ये तो बहुपद नहीं हो सकता, बात खत्म। दूसरे वाले पर आ जाओ, यहां पर देखो ये क्या है, ए तीन बटे एक्स की घात तीन। अगर कहीं लिखा होता है एक बटे ए तो उसे हम लिख सकते हैं ए की घात माइनस के एक, ठीक है। तो यानी कि इसे तुम लिख सकते हो x की घात तीन माइनस तीन गुणा x, और इसे पलट कर ऊपर ले जाएंगे तो घात माइनस की हो जाएगी, तो माइनस के तीन प्लस पंद्रह। अब तुम देख लो बच्चों, यहाँ पर जो हमारा चर है उसकी घात माइनस के तीन आ रही है, और माइनस के तीन पूर्ण संख्या नहीं होती, तो सिंपल सी बात है ये भी बहुपद नहीं हो सकता। अगला, इसकी भी बात सिंपल सी है, वर्गमूल की घात दे रखी है तीन, तो सीधी सी बात है x की घात हो गई एक बटे तीन प्लस पांच एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो यहां पर भी तुम देखो चर की घात एक पूर्ण संख्या नहीं है, प्रत्येक चर की घात पूर्ण संख्या होनी चाहिए, तो यहां पर भी प्रत्येक चर की घात पूर्ण संख्या नहीं है, यानी कि ये भी बहुपद नहीं होगा। बचता है आखिरी वाला, और यही हमारे प्रश्न का उत्तर होगा, क्योंकि आप देख सकते हो यहां पर प्रत्येक चर की घात जो है वो एक पूर्ण संख्या है, x की घात दो प्लस x की घात एक प्लस एक, तो यहां पर तुम देख सकते हो प्रत्येक चर की घात क्या एक पूर्ण संख्या है, तो यही हमारा क्या होगा, एक बहुपद होगा, ठीक है। तो भैया दूसरा सवाल भी कंप्लीट हो गया। तीसरे पर आ जाओ कि भैया बहुपद दो एक्स की घात पांच माइनस एक्स की घात तीन प्लस छह एक्स स्क्वायर माइनस के छह एक्स प्लस पांच में x की घात तीन व एक्स स्क्वायर के गुणांक क्रमशः हैं। भैया घोड़े दौड़ाओ दिमाग के, खुजलाओ दिमाग की बत्ती और जल्दी से आंसर बताओ, ठीक है। मेंटोस खाओ और दिमाग की बत्ती जलाओ। वैसे होता कुछ नहीं है मेंटोस खाने से, तुम्हारे दिमाग की बत्ती तुम खुद ही जला सकते हो। तो जल्दी से जवाब दो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ए बी सी या फिर डी। मेंटोस खा के बस ठंडक आती है मुंह में, दिमाग का कुछ नहीं होता, दिमाग की बत्ती हो तुम खुद ही जला सकते हो। जल्दी से ऑप्शन बताओ, ए बी सी या फिर डी। चलो देखो भाई, यहां पर हमारा जो x है, x की घात तीन जो है, ये जो है, ठीक है, हमें इसका गुणांक बताना है। तो तुम देखोगे कि इस बहुपद में हमारा जो x की घात तीन है उसकी गुणा में कुछ नहीं है, तो गुणांक कहां से देंगे, कद्दू से, ठीक है। लेकिन अगर आप देखोगे कि x की घात तीन की गुणा में कुछ नहीं है तो वहां पर हम एक तो रख सकते हैं। क्यों रख सकते हैं भाई, एक गुणा x की घात तीन कितना हो जाएगा, x की घात तीन, तो बिल्कुल रख सकते हैं, प्लस छह एक्स स्क्वायर और माइनस के छह एक्स प्लस पांच। तो बेटा यहां पर x की घात तीन का गुणांक कितना हो जाएगा, तीन का गुणांक, मैंने बोला था गुणांक हमेशा चिन्हों के साथ लोगे तुम लोग, ठीक है। तो चिन्ह क्या है, माइनस के एक, वाह मेरे शेर, माइनस के एक आ गया, ठीक है। और एक्स स्क्वायर का गुणांक देखो भाई चिन्ह के साथ, तो ये आ गया प्लस के छह। तो यानी कि बेटा हमारा आंसर कौन सा सही हो जाएगा, प्लस के एक और प्लस के छह नहीं, माइनस के एक और प्लस के छह, तो माइनस एक और प्लस के छह यानी कि बी ऑप्शन अपने इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर आंसर हो गया, ठीक है। जिस भी बच्चे ने बी लगाया था बिल्कुल करेक्ट था। नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं बहुत तेजी से, ठीक है। बहुपद x की घात चार माइनस दो एक्स की घात दो प्लस आठ की घात है। तो भैया देखो x की घात चार माइनस दो एक्स की घात दो प्लस आठ की घात बतानी है। तुम लोगों को बताया था क्या कि जो बहुपद में चर की सबसे बड़ी घात होती है वही बहुपद की घात होती है। तो चर की सबसे बड़ी घात क्या है, चार, तो यानी कि चार ही हमारा बहुपद की घात होगी, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट हो गया, बात खत्म, ठीक है। और मैं बता दूं ये सवाल one of the most important सवालों में से है, क्योंकि ऐसे सवाल तुमसे पूछे जाएंगे, ठीक है, पेपर में पूछता है ऐसे सवाल। क्लियर हो गई बात? चलो अब देखो भैया क्या कह रहा है कि एक घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं। द्विघात बहुपद बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि द्विघात बहुपद के तो नाम में ही क्या है, दो घात। त्रिघात बहुपद बिल्कुल नहीं, क्योंकि तो उसके नाम में ही तीन घात है। चतुर्घात बहुपद बिल्कुल भी नहीं, चार घात वाले बहुपद को कहेंगे। रैखिक बहुपद, अब बच्चे यहां कंफ्यूज हो जाएंगे कि दो घात वाले को द्विघात कहते हैं, तीन घात वाले को त्रिघात कहते हैं, तो एक घात वाले को एक घातीय कहना चाहिए ना। अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया था बहुपद के प्रकार में, रैखिक बहुपद ही वो बहुपद होता है जिसमें चर की अधिकतम घात एक होती है, यानी कि बहुपद की घात एक होती है। तो ध्यान रखना कि एक घात वाले बहुपद को ही रैखिक बहुपद कहा जाता है, ठीक है। बाकी बच्चों आज की क्लास में इतने ही क्वेश्चन कराने थे, सारे के सारे क्वेश्चन और जो भी टॉपिक थे मैंने आपको कवर करा दिए हैं। आई होप तुम लोगों को आज की क्लास में मजा आया होगा, सारी चीजें अच्छे समझ में आई होंगी और किसी भी बच्चे को बहुपद में अब कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। अगर है तो मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं देख लूंगा और अगली क्लास में उसे भी क्लियर कर दूंगा। बाकी आई होप तुम लोगों को अच्छे समझ में आओ, क्योंकि मैंने बेसिक से सारी चीजें समझाई हैं और सारी चीजें अच्छे से क्लियर कर दी हैं मेरे अकॉर्डिंग। तुम एक बार देख लो क्लास को, अपने दोस्तों को शेयर करो, अगर मजा आया है तो क्लास को लाइक करे बगैर बिल्कुल मत जाना और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को इस क्लास को पहुंचाओ और उन्हें बता दो कि कमल कौशिक सर आ चुके हैं doubtnut neev 9 के चैनल पर और क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं दूसरे चैप्टर से, जो कि मैं आगे कंटिन्यू करने वाला हूं। और मैं बता दूं कि तीन लेक्चर्स में या चार लेक्चर्स में इस पूरे चैप्टर को हम कंप्लीट करके खत्म करके अलग साइड में रख देंगे। तो डोंट वेट, अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। बाकी जो भी तुम्हें डाउट्स हैं वो कमेंट सेक्शन में पूछो इस वीडियो के। मैं तुमसे मिलता हूं सीधा अगली क्लास में, तब तक सारे बालक अपना ध्यान रखो, टेक केयर, टाटा और बाय बाय बालकों।